नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर एस के अग्रवाल आप सभी का ज्योतिष सुख समृद्धि उपाय में एक बार फिर स्वागत करता हूं। साथ ही आप लोगों से मिल रहे प्रेम का दिल की गहराई से अभिनंदन करता हूं। आज यह वीडियो उन सभी जातकों के लिए है जिनकी चंद्र या लग्न राशि मिथुन है। मिथुन राशि वाले जातकों के लिए अब बहुत कुछ अच्छा होने वाला है। आज इस वीडियो को अंत तक देखना, समझना, कहीं भ्रमित ना हो आप किसी अन्य के द्वारा। जैसा कि आप सभी को विदित है, 23 अक्टूबर 2022 को शनि मार्गी होने जा रहे हैं। 23 अक्टूबर 2022 को शनि मार्गी होते हुए 14 दिसंबर 2022 को धनिष्ठा नक्षत्र के दूसरे चरण में आएंगे। वह फिर 17 जनवरी 2023 को धनिष्ठा नक्षत्र के चरण 3 में प्रवेश कर जाएंगे। वह पूर्ण रूप से कुंभ राशि में आ जाएंगे। इस प्रकार 23 अक्टूबर 2022 को शनि अपनी राशि मकर में जब मार्गी होंगे तो शनि की उल्टी चाल समाप्त हो जाएगी। आप लोगों पर से शनि की ढैया खत्म हो जाएगी। लंबे समय से आप लोग शनि की ढैया से परेशान थे। ये पिछले 4-5 महीने किस तरह से गुजरे मेरे से बेहतर आप जानते हैं। शनि 29 अप्रैल 2022 को कुंभ राशि में आ गए थे। वह 4 जून 2022 को कुंभ राशि से वक्री हुए और 12 जुलाई 2022 को मकर राशि में आ गए थे और इस प्रकार शनि की अष्टम की ढैया आप लोगों पर लग गई थी। 12 जुलाई 2022 से 23 अक्टूबर 2022 तक जब शनि मकर राशि में रहे तो जिन जातकों की लग्न राशि या चंद्र राशि मिथुन है के लिए बहुत दिक्कत भरा समय रहा। परंतु अब परेशान मत होइए, क्योंकि अब ग्रहों का परिवर्तन आपके लिए बहुत कुछ अच्छा लेकर आ रहा है। जब शनि इन 4 महीने अष्टम में ढैया का निर्माण किए हुए थे तो धन की हानि हुई, कार्य आप लोगों के सफल नहीं हुए, अपमानित होने का भय लगा रहा, कार्यस्थल पर कूटनीति के शिकार हुए, संतान से वियोग, संतान से दुख की संभावना बनी, जीवन साथी को भी कष्ट मिले, दुष्ट व्यक्तियों की मित्रता के कारण कई बार परेशानी में आए, चाहकर भी मनचाहा फल प्राप्त नहीं हो पाया। परंतु अब 23 अक्टूबर 2022 से जब शनि मार्गी होंगे तो 14 दिसंबर 2022 तक शुभ फलों में वृद्धि करेंगे। वह 14 दिसंबर 2022 से 17 जनवरी 2023 तक शुभ फलों की प्राप्ति में और अधिक इजाफा करेंगे। वह 17 जनवरी 2023 से आगे का वक्त बहुत अच्छा है।
क्योंकि आप लोग शनि की अष्टम की ढैया से बाहर निकल जाएंगे। साथ ही अब मैं बात करूंगा 20 नवंबर 2022 से गुरु भी मार्गी हो जाएंगे। जब गुरु मार्गी होंगे तो यह भी आपके लिए बहुत फलदायी है और यह 13 अप्रैल 2023 तक फलदायी रहेगा। और उसके बाद जब गुरु मेष राशि में आएंगे तब भी आपके लिए यह बहुत शुभ फलदायी रहेगा, क्योंकि गुरु के मार्गी होने से आप लोगों की धन प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, शत्रुओं पर विजय प्राप्त करेंगे, कोर्ट कचहरी में विजय प्राप्त होगी, सभी कार्यों में सफलता मिलनी शुरू हो जाएगी। जिन निसंतान दंपत्ति को अभी तक संतान प्राप्ति नहीं हुई उन्हें भी इस संदर्भ में सुखद समाचार मिलेगा। जिनकी अभी तक कहीं बात नहीं बनी विवाह की, चाहे वर ढूंढ रहे हो या वधू, उनको भी इस संदर्भ में अब सुखद समाचार मिलेगा। नौकरी में, व्यापार में पदोन्नति होगी, व्यापार में अवश्य ही वृद्धि होगी, उत्तम सुख की प्राप्ति होगी। घर में वैभव विलास की वस्तुओं पर आप लोग धन खर्च करेंगे, पुत्र सुख प्राप्ति के योग बनेंगे, आपकी शुभ कार्यों में रुचि बढ़ेगी और हर तरीके से गुरु का मार्गी होना आप लोगों के लिए शुभ फलदायी रहेगा। तो अभी तक हमने दो ग्रहों के बारे में जाना कि शनि आपके लिए खुशियां लेकर आ रहे हैं और साथ ही गुरु भी एक अच्छी बड़ी खुशखबरी लेकर आ रहे हैं 20 नवंबर 2022 से अक्टूबर 2023 तक, बड़ा लंबा समय है। साथ ही अब बात कर लेते हैं हम राहु की। राहु आपके एकादश भाव में है और जब राहु एकादश भाव में गोचर कर रहे हैं तो अभी तक राहु वो फल नहीं दे पाए जिसकी हमें उम्मीद थी, क्योंकि राहु वही फल देते हैं जैसा फल शनि देते हैं। तो अब जब शनि की स्थिति में सुधार आएगा तो राहु भी आपको अच्छे फल देंगे। जब राहु की स्थिति सही बनेगी तो शुभ कार्यों को राहु करवाएंगे, अचानक धन लाभ कराएंगे, धन तथा भाग्य की अच्छी प्राप्ति होगी। लेकिन एक बात ध्यान रखना, जब 20 नवंबर 2022 से गुरु मार्गी होंगे और पहले से स्थिति यहाँ राहु थोड़ा चंडाल योग बनाएगा, तो आप लोगों को सलाह दी जाती है राहु से संबंधित वस्तुओं का आप लोग दान देते रहें, भगवान शिव की आराधना करें, तो चंडाल योग के कारण मिलने वाले दुष्ट प्रभाव से आप दूर रहेंगे।
यदि आप घर बैठे अपनी कुंडली का विश्लेषण करवाना चाहते हैं तो मैंने संपर्क सूत्र दिया है, आप संपर्क कर सकते हैं, एक छोटा सा शुल्क अदा कर कर यह सुविधा प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब करें, ऑल पर क्लिक करें ताकि सभी इंफॉर्मेटिव वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो को लाइक जरूर करना, कमेंट अवश्य करना। आपके लाइक, आपके कमेंट मुझे अच्छी वीडियोस देने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। उम्मीद करता हूँ मेरी दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी और बस प्रभु से मेरी यही प्रार्थना है कि अब आप लोगों के किस्मत के द्वार खोले और निश्चित ये बड़े तीन ग्रहों का परिवर्तन आपको अच्छा फल निश्चित देगा। अब इजाज़त चाहूँगा। जय श्री राम।